दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? मनुष्य जीवन पाते हैं और अपनी जीवन लीला को पूरी करते हुए फिर वो निकल जाते हैं और यही क्रम निरंतर चलता रहता है, आना जाना लगा रहता है। और इसी जीवन में बहुत सारे पड़ाव आते हैं, जैसे शिक्षा प्राप्त करना, रिश्तेदार नातेदार, उद्योग धंधे और समाज आदि। इन सभी को संतुष्ट करना भी एक नैतिक जिम्मेदारियां होती हैं, एक नैतिक जिम्मेदारी है। तनावपूर्ण तरीके से इन सभी को, इन सभी के बीच सामंजस्य स्थापित नहीं किया जा सकता। तनाव रहित होकर ही पूरे जीवन की जीवन लीला को बहुत ही उत्तम तरीके से पूरा किया जा सकता है। उसके लिए जरूरी है कि भूतकाल में हुई गलतियों का बोझ अपने सर पर लेकर न चलें, उस गठरी को फेंकें, दिमाग को स्वतंत्र करें, मस्तिष्क को स्वतंत्र करें, ताकि जीवन में आगे की जो स्टेप्स हैं वो आप इजीली बढ़ पाएं। दोस्तों, छोटी-छोटी यात्राओं के दौरान, जैसे रेलगाड़ी में यात्रा, बस में यात्रा या अन्य किसी यात्रा के दौरान यात्री मिलते हैं, कुछ समय के लिए मिलते हैं और फिर बिछड़ जाते हैं। तो उस छोटी यात्रा के दौरान मनुष्यों का आपस में सामंजस्य तो स्थापित करना बड़ा आसान रहता है और बड़ी प्रसन्नता पूर्वक यात्रा पूरी भी हो जाती है। लेकिन जीवन यात्रा में जो आपसे मनुष्य, जो भी व्यक्ति जुड़ते हैं, वो लंबे समय तक जुड़े हैं, तो लंबे समय तक प्रसन्नता टिकी रहे ये कठिन है, लेकिन इसको आसान बनाया जा सकता है अपने व्यवहार को सरल सहज बना करके। यह संभव है कि हम इनके बीच में भी सामंजस्य स्थापित करें, सामंजस्य स्थापित करें। मतलब आसपास के जितने भी मनुष्य हैं, जितने भी लोग हमसे जुड़े हैं, उनके बीच सामंजस्य स्थापित करें अपने सौहार्दपूर्ण व्यवहार से, अपने सहज व्यवहार से। इसी के साथ-साथ अक्सर हमें जीवन में अच्छे मौके तभी मिलते हैं जब जीवन का कठिन दौर चल रहा होता है, यानी कि तरक्की के रास्ते हम हमें तब दिखाई देते हैं जब आपके जीवन का कठिन दौर चल रहा होता है। और ऐसे मौकों की बदौलत ही व्यक्ति अपने व्यक्तित्व को निखार भी पाता है। तो कभी कठिन दौर जीवन में आए, उससे घबराएं न। ये नियति ही है निश्चित रूप से ईश्वर की, जो आपको एक सफल इंसान बनाने की तैयारी कर रही है, जो आपको एक सफल व्यक्तित्व देने की प्रतीक्षा में है। कठिन दौर से घबराएं न, सहज, सौहार्दपूर्ण और निर्मल मन के साथ आगे बढ़ें। कठिनाइयों में भी विजय के रास्ते होते हैं, इस बात को न भूलें।